दोस्तों, विरासत में मिली सफलता के किस्से आए दिन हमारे समाज में हमसे रूबरू होते रहते हैं, परंतु प्रतिभा का स्थानांतरण विरासत की पुरानी प्रथा अनुसार नहीं किया जा सकता। इस कथन के संदर्भ में बात अगर फिल्मी जगत के अलावा cricket जगत की करें तो हमें ऐसे कई उदाहरण मिलते हैं जहां प्रतिभा को विरासत में सौंपने की कई नाकाम कोशिशों को अंजाम दिया गया। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अनुराग सूर्यवंशी और आज की इस वीडियो में हम आपके सामने cricket जगत से संबंधित 5 ऐसे चेहरों का वर्णन करेंगे जिन्होंने cricket खेल की प्रतिभा को विरासत में अर्जित करने की नाकाम कोशिशों को यथार्थ करने का प्रयत्न किया। और हमारी इस फहरिस्त में पहला नाम शुमार होता है rohan gavaskar का। जी हां दोस्तों, भारतीय cricket के पूर्व दिग्गज खिलाड़ी sunil gavaskar के बेटे rohan gavaskar भी अपने हाथ cricket में आजमा चुके हैं, लेकिन रोहन का cricket करियर अपने पिता के cricket करियर से बिल्कुल विपरीत रहा। जहां एक और sunil gavaskar ने 80 के दशक में भारतीय टीम का इंजन बनकर पूरी टीम को जीत की पटरी पर दौड़ाया था, वहीं उनके बेटे rohan gavaskar cricket में मात्र कुछ गिनी चुनी उपलब्धियां ही अपने नाम कर पाए। आपको बता दें, बंगाल की ओर से घरेलू cricket में अच्छा प्रदर्शन करने के बाद rohan gavaskar का चयन भारतीय cricket टीम में साल 2004 के ऑस्ट्रेलिया दौरे पर एक ऑलराउंडर के तौर पर हो गया। लेकिन cricket खेल में अपनी सीमित कुशलता के चलते रोहन भारतीय cricket टीम की जर्सी ज्यादा वक्त तक नहीं पहन पाए और मात्र 11 एक दिवसीय मैचों में अपना सीमित हुनर दिखाकर भारतीय cricket के गलियारों से रोहन सदा के लिए गायब हो गए। अब हमारी इस फहरिस्त में दूसरा नाम जुड़ता है सर viv richards के बेटे माली रिचर्ड्स का। viv richards एक ऐसा महान खिलाड़ी जिसने कैरिबियाई धरती से निकलकर cricket के मैदानों पर न जाने कितने यादगार लम्हों को चरितार्थ किया। 70-80 के दशक में तेज गेंदबाजों से बिना हेलमेट आंख से आंख लड़ाने वाले इस दिग्गज खिलाड़ी का cricket सफर किसी परिचय का मोहताज नहीं है। लेकिन इसके विपरीत सर viv richards के बेटे मौली रिचर्ड्स का cricket सफर कुछ खास नहीं रहा। माली रिचर्ड्स पहली बार cricket सुर्खियों में तब आए जब माली ने साल 2003 में एंटीगुआ के खिलाफ 319 रन धमाकेदार अंदाज से एक अंडर 19 cricket में जड़ डाले। इस पारी के बाद ही माली रिचर्ड्स की तुलना उनके पिता viv richards से करी जाने लगी। लेकिन प्रथम श्रेणी cricket में माली रिचर्ड्स के डेब्यू के साथ यह तुलना बिल्कुल निराधार और व्यर्थ बनकर विश्व cricket के सामने प्रकट हुई। दोस्तों, माली रिचर्ड्स ने 15 प्रथम श्रेणी व 2 लिस्ट ए मैचों में वेस्टइंडीज की ओर से अपना प्रतिनिधित्व किया। जहां प्रथम श्रेणी में उनके कुल रन 275 रहे, वहीं लिस्ट ए cricket में उनके करियर का कुल स्कोर मात्र 1 रन ही रहा। माली रिचर्ड्स cricket में अपने सीमित हुनर के चलते वेस्टइंडीज की अंतर्राष्ट्रीय cricket टीम में कभी जगह नहीं बना पाए और cricket के मैदान पर अपने पिता की ख्याति के सामने उतरे मौली रिचर्ड्स विश्व cricket पटल पर कभी भी अपना स्थायित्व कामयाब नहीं कर पाए। और इस क्रम में अब तीसरा नाम जुड़ता है पूर्व कीवी कप्तान केन रदरफोर्ड के बेटे हैमिश रदरफोर्ड का। न्यूजीलैंड की टीम से मध्य क्रम पर बल्लेबाजी करते हुए केन रदरफोर्ड ने कई बार कीवी टीम को जीत की फिनिशिंग लाइन तक पहुंचाया। साल 1992 के वर्ल्ड कप में जहां न्यूजीलैंड का कारवां सेमीफाइनल तक पहुंचा था, वहां केन रदरफोर्ड कीवी टीम की मुख्य भूमिका में गतिमान रहे थे। अपने पिता के नक्शे कदम पर चलते हुए हैमिश रदरफोर्ड ने भी cricket खेल की राहों को चुन लिया और अपने डेब्यू टेस्ट मैच में इंग्लैंड जैसी धाकड़ बॉलिंग लाइनअप के खिलाफ 171 रन ठोक डाले। इस मैच में हैमिश रदरफोर्ड ने इंग्लैंड के स्टुअर्ट ब्रॉड और जेम्स एंडरसन जैसे विश्व स्तरीय गेंदबाजों को आड़े हाथों लिया। टेस्ट cricket में अपने इस प्रदर्शन के बाद हैमिश रदरफोर्ड अगली लगातार 30 टेस्ट पारियों में बुरी तरह फ्लॉप रहे और अंतर्राष्ट्रीय cricket में उनका पत्ता कीवी टीम से काट दिया गया। अब हमारी इस फहरिस्त में चौथा नाम जुड़ता है सर लैन हटन के बेटे रिचर्ड हटन का। 50 के दशक में इंग्लैंड cricket टीम के batting pillar sir Len Hutton England के महान बल्लेबाजों में शुमार होते हैं। सर लैन हटन की कप्तानी में ही इंग्लिश टीम ने साल 1953 में 19 साल से चल रहे सूखे को खत्म करते हुए the Ashes trophy अपने नाम की थी। अपने पिता लैन हटन के पद चिन्हों का अनुसरण करते हुए ही उनके बेटे रिचर्ड हटन ने भी cricket के मैदान को अपने करियर के रूप में चुना। अपने डेब्यू टेस्ट 17 जून 1971 को पाकिस्तान के खिलाफ अर्धशतक लगाते हुए रिचर्ड हटन ने अपनी cricket पारी का आगाज किया, लेकिन अगले 4 टेस्ट मैचों में लगातार फेलियर हासिल करने के बाद रिचर्ड हटन को इंग्लैंड टीम से ड्रॉप होना पड़ा और रिचर्ड का cricket करियर अपने पिता से बिल्कुल विपरीत महज 5 मैचों के सफर में ही थम गया। अब हमारी इस फहरिस्त में पांचवां और अंतिम नाम जुड़ता है रॉजर बिन्नी के बेटे स्टुअर्ट बिन्नी का। दोस्तों, भारतीय cricket टीम में बॉलिंग ऑलराउंडर की कमी हमेशा से ही महसूस होती रही और भारतीय टीम के कुछ अच्छे बॉलिंग ऑलराउंडर की बात की जाए तो निश्चित ही रॉजर बिन्नी का नाम ऊपर की पंक्तियों में शामिल रहेगा। साल 1983 के विश्व कप फतेह में रॉजर बिन्नी के महत्वपूर्ण योगदान को इतिहास के पन्नों से मिटाया नहीं जा सकता। 183 जैसे लो स्कोर को डिफेंड करते हुए रॉजर बिन्नी की तरफ से डाले गए सफल और किफायती बॉलिंग स्पेल को हमेशा याद किया जाता रहेगा। cricket में मिली रॉजर बिन्नी की कामयाबी को देखते हुए उनके बेटे स्टुअर्ट बिन्नी ने भी एक पेशेवर cricket खिलाड़ी बनने का निश्चय किया। स्टुअर्ट बिन्नी का अंतर्राष्ट्रीय cricket में डेब्यू साल 2014 में भारतीय टीम से हो गया। बिन्नी साल 2015 के विश्व कप स्क्वाड में भी चयनित हो गए थे। हालांकि यहां उन्हें अंतिम 11 में खेलने का मौका नहीं मिला था। स्टुअर्ट बिन्नी भारतीय टीम में प्राप्त मौकों को अच्छे से भुना नहीं पाए और अपनी सामान्य ऑलराउंडिंग परफॉर्मेंस के चलते बिन्नी अपना नाम कभी भी भारतीय टीम में स्थायी नहीं कर पाए और हार्दिक पांड्या जैसे बेहद प्रतिभावान ऑलराउंडर की टीम में शामिल हो जाने से स्टुअर्ट बिन्नी भारतीय टीम से लगातार दूर होते चले गए। स्टुअर्ट बिन्नी का अंतर्राष्ट्रीय cricket सफर महज 6 टेस्ट और 14 एक दिवसीय मैचों तक ही सीमित होकर रह गया। तो दोस्तों, cricket जगत से जुड़े ये कुछ ऐसे नाम थे जिन्होंने cricket खेल की प्रतिभा को विरासत में आगे बढ़ाने की नाकाम कोशिशों को अंजाम दिया। उम्मीद करते हैं कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में एक और नई कहानी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।